रैडक्लिफ अस्पताल से ऑक्सफोर्ड से सीधे जुड़ गए हैं हमारे साथ डॉक्टर अमित। आपका बहुत बहुत स्वागत है Aaj Tak पर। मेरा सबसे पहला सवाल आपसे यही कि लगातार कोरोना संक्रमण को लेकर हम एक लर्निंग कर्व पर हैं। कुछ चीजें फैक्ट्स हैं, कुछ चीजें मिथ्स हैं और कुछ चीजें इसके बीच अजम्पशन के तौर पर हैं। और ऐसा एक अजम्पशन है तीसरी लहर को लेकर भारत में कि ये लहर सबसे ज्यादा बच्चों को प्रभावित कर सकती है। इसमें कितना Fact है, कितना मिथ है, किस नजरिए से आप इसको देखते हैं?
Thank you. Um, आपने बिल्कुल सही कही बात कि इसमें Fact uh, कुछ Fact है, कुछ मिथ है और कुछ लोगों की चिंताएं हैं और जो कि वाजिब हैं, क्योंकि हम लोगों ने इतना बुरा संक्रमण देखा है इस समय सेकेंड वेव में कि जाहिर सी बात है कि आपको थोड़ी आगे की चिंता जरूर होगी। लेकिन जो मौजूदा हालात है उसको देख लेते हैं पहले, उसी से हम थोड़ा अंदाजा लगा लेंगे। देखिए, जैसे चरम सीमा पे जब ये वायरस था सेकेंड वेव पे, तो उस समय करीब तीन लाख केसेस मान लीजिए थे। तो ऐसा नहीं था कि बच्चे उससे वंचित थे, बच्चे भी इन्फेक्टेड थे, लेकिन हम उनको ज्यादा टेस्ट नहीं कर रहे थे। इस समय फोकस था एडल्ट्स पे। तो अगर जो आप बच्चों को भी टेस्ट करते हैं और आप पूछ लीजिए पीडियाट्रिशियंस को और घर में जो लोग हैं, मेरी अपनी सिस्टर के दो बच्चे दे हैव हैड फीवर्स, तो उनको भी कोरोना तो हुआ ही था। लेकिन उसमें से पूछना यह है कि कितने लोग असल में बीमार इतने पड़े कि उनको दवा की जरूरत पड़ी या इतने कि उनको हॉस्पिटल में एडमिशन हुआ, तो उसका जवाब होगा कि बहुत ही कम। अगर जो आप भारत में भी देख लें और यूके, यूएसए हर जगह देख लें, तो जो बच्चे हैं वो ज्यादातर स्पेयर्ड हैं। अब चाहे वो पहला वाला वेरिएंट हो, चाहे दूसरा हो, चाहे तीसरा हो, तीनों में एक चीज बड़ी कंसिस्टेंट है कि बच्चों पे संक्रमण बिल्कुल भारी नहीं पड़ रहा है। अगर जो हम मोर्टेलिटी देखें, मतलब डेथ का रेट, इट्स पॉइंट जीरो वन परसेंट, मतलब बहुत ही मिनिस्क्यूल है of the total, total number. तो तीसरी वेव, तीसरी वेव क्या है? तीसरी वेव ये है कि आज हमने जो है uh, वो जो रिस्ट्रिक्शंस है उनको खोल दिए। अगर जो हम खोलते हैं तो नंबर्स बढ़ेंगे, क्या हम उसको तीसरी वेव कहेंगे? हो सकता है कि थोड़े दिनों में जो है केसेस फिर बढ़ने शुरू हो जाएं, हम उसको तीसरी वेव का नाम दे सकते हैं। दूसरी चीज कि कोई नया ही वेरिएंट आ जाए, अब जो डेल्टा वेरिएंट है जिस भारत से जो निकला है वो बदल के कुछ और हो जाए, तो फिर वो अलग तरीके से संक्रमण पैदा करेगा, उसको हम तीसरी वेव कहेंगे। लेकिन चाहे वो यही वायरस हो जो ज्यादा फैले या जो नया वायरस हो वो और फैले, इसका कोई हमारे पास इस समय एविडेंस नहीं है कि ये वायरस जो है बच्चों को ज्यादा इन्फेक्ट करेगा, ऐसा कहीं पर भी बिल्कुल प्रमाणित नहीं हो रहा है। तो आ, मेरी आपके चैनल से जो आ, के माध्यम से एक आ, जो मैसेज देना चाहूंगा पेरेंट्स को जो इस प्रोग्राम को शायद देख रहे होंगे कि आपके बच्चे अगर जो कोविड से इन्फेक्ट होते हैं तो उनका चांसेस कि वो अस्पताल में एडमिट हो और उनकी मौत हो जाए वो अभी भी बहुत ही कम है। तो आप।